Hey my beautiful viewers, welcome to mt kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही मज़ेदार सी और आसानी से बन जाने वाली शीर खुरमा की रेसिपी। चलिए इसे किस तरीके से बनाते हैं ये देखते हैं। देखिए, आज मैं यहाँ पे एक लीटर दूध से शीर खुरमा बनाने जा रही हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़े से पिस्ता, किशमिश, काजू और सूखी खजूर और बादाम ले लिए हैं। पिस्ता, काजू, सूखे खजूर और बादाम को मैंने यहाँ पे अच्छे से पानी में भीगने के लिए छोड़ दिया है चार से पाँच घंटे तक। देखिए यहाँ पे देख सकते हैं आप, मैंने मिल्क पेड़ा ले लिया है। आज मैं यहाँ पे चार से पाँच इतने मिल्क पेड़ा ले रही हूँ और छोटे-छोटे टुकड़ों में कर ले रही हूँ, जो बाज़ार में आसानी से मिल जाता है। अगर आप मिल्क पेड़ा डालेंगे तो बहुत ही मज़ेदार सी खीर बन जाती है शीर खुरमा। अगर आपके पास ये नहीं हो तो आप यहाँ पे मावा का इस्तेमाल कर सकते हैं। हाफ़ कप उतने सवैयाँ ली हूँ मैं आज एक लीटर दूध के लिए। यहाँ पर मैंने एक पैन ले लिया है और पैन में मैं यहाँ पे ऐड करने जा रही हूँ दो टेबल स्पून उतना घी। घी अच्छे से पिघलने के बाद हमें यहाँ पे भिगोए हुए काजू, बादाम और पिस्ता ऐड कर लेना है। मैंने यहाँ पे बादाम और पिस्ता के छिलके निकाली हूँ और छोटे-छोटे पीसेस मैंने यहाँ पे कट कर लिया है। और देखिए अच्छे से हमें यहाँ पे थोड़ा सा कलर चेंज होने तक घी में अच्छे से रोस्ट कर लेना है। और देखिए यहाँ पे हमें इतना ही रोस्ट कर लेना है और मैं इसे यहाँ पे एक कटोरे में निकाल देती हूँ। और देखिए जो बचा हुआ घी है ना, फिर से मैं यहाँ पे इसी में ही ऐड कर रही हूँ और इसमें हमें यहाँ पे अब सूखा खजूर और किशमिश को डाल देना है। सूखे खजूर के मैंने यहाँ पे बीज निकाले हैं और अच्छे से यहाँ पे कट भी कर लिया है। इसे भी हमें यहाँ पे थोड़ा सा रोस्ट कर लेना है। और देखिए यहाँ पे मैं निकाल लेती हूँ और इसी पैन में मैं यहाँ पे फिर से एक से दो टेबल स्पून उतना घी ऐड कर रही हूँ और हाफ़ कप उतनी सवैयाँ। सवैयाँ को हमें यहाँ पे थोड़ा सा कलर चेंज होने तक अच्छे से घी में रोस्ट कर लेना है। मतलब हमें यहाँ पे जलाना बिल्कुल भी नहीं है, थोड़ा सा घी में कलर चेंज होने तक अच्छे से भून लेना है। यहाँ पे मैंने एक पैन ले लिया है और इसमें मैं ऐड करने जा रही हूँ एक लीटर उतना दूध, क्योंकि मैं आज यहाँ पे एक लीटर दूध से ही शीर खुरमा बनाने जा रही हूँ। और दूध को अच्छे से उबाल आने तक हम यहाँ पे लगातार चलाते हुए उबाल लेंगे। और देखिए यहाँ पे अच्छे से दूध भी उबाल आने लगा है। इसी में ही मैं यहाँ पे ऐड कर देती हूँ रोस्ट किए हुए सवैयाँ और उसी के साथ अच्छे से भुने हुए घी में ड्राई फ्रूट्स। देखिए मैं यहाँ पे थोड़े से ड्राई फ्रूट्स बचा कर रख रही हूँ, क्योंकि गार्निशिंग के लिए आप चाहे तो रख सकते हैं, वरना इसे इसी में ही डाल सकते हैं। और उसी के साथ मैं यहाँ पे मिल्क पेड़ा भी ऐड कर देती हूँ। एक मिनट तक हम यहाँ पे इसी तरीके से चलाते हुए पका लेते हैं। और देखिए यहाँ पे मैं थोड़े से केसर के धागे ऐड कर रही हूँ और हाफ़ टेबल स्पून उतना इलायची का पाउडर, हाफ़ कप उतना चीनी। चीनी आप यहाँ पे अपने मीठे के हिसाब से ऐड कर सकते हैं। और हमें यहाँ पे लगातार चलाते हुए पाँच से दस मिनट तक पका लेना है, क्योंकि सवैयाँ सब ड्राई फ्रूट्स अच्छे से पक जाना चाहिए और फ्लेवर भी अच्छे से आ जाना चाहिए और दूध भी यहाँ पे थोड़ा सा कम हो जाना चाहिए।
इसलिए हमें यहाँ पे पाँच से दस मिनट तक मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए पका लेना है। और देखिए यहाँ पे अच्छे से दूध भी गाढ़ा हो चुका है और दूध भी यहाँ पे थोड़ा सा कम भी हो चुका है। देखिए कितने जल्द से जल्द हम शीर खुरमा बना सकते हैं और बहुत ही मज़ेदार बनता है, इसलिए ज़रूर आप एक बार बनाएं। और मैं यहाँ पे गैस के फ्लेम को बंद कर देती हूँ। और आप यहाँ पे एक बात का ज़रूर ध्यान रखें, शीर खुरमा जब भी बनाएं आप इसे ज़रूर फ्रिज में रख कर खाएँ क्योंकि ये बहुत ही मज़ेदार लगता है। और देखिए इसी के ऊपर से मैं यहाँ पे फिर से थोड़े से ड्राई फ्रूट्स ऐड कर रही हूँ। आप भी एक बार ज़रूर बना कर खाएँ। अगर आपको मेरी बनाई हुई शीर खुरमा की रेसिपी अच्छी लगी हो तो mt kitchen चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर देना और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करना क्योंकि ऐसी बढ़िया बढ़िया सी वीडियोस जल्द से जल्द आपके पास पहुँच सकें।